वंदे मातरम, वंदे गौ मातरम, वंदे वृक्षम। मैं आज आपको दुनिया का सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन वाले पौधे में से एक बताने वाला हूँ। जी हाँ, जिसमें इतनी अधिक मात्रा में नाइट्रोजन है, जिसके पत्तों में 1.75 परसेंट में नाइट्रोजन मानी जाती है। और जो हमारी खेती के लिए वरदान है, अगर किसानों ने अपनी मेड़ों में ये गिरीपुष्प, ग्लिसीडिया या उदीमार पौधा, इसको अगर आपने लगा लिए, ये झाड़ीनुमा पौधा है, ये दलहनी उसमें आता है और इसकी पत्तियों में अधिक मात्रा में नाइट्रोजन होती है। और इसको अगर आपने 6 से 8 महीने में ये अपने फुल साइज़ में आ जाता है और एक पौधे से 15 से 20 किलो हमें हरी खाद मिलती है। ये ढैंचा सनई से भी ज़्यादा इसमें नाइट्रोजन है, ये अद्भुत है। इसके अलावा आपकी मेड़ों में लगाने से इसका इतना ज़्यादा फ़ायदा रहेगा कि ये पौधे में, आपके पौधों में कीट नहीं आएगी, क्योंकि इसमें क्यूरुमिन नाम का पदार्थ होता है जो कीटों से अलग करता है। इसमें दीमक नहीं आते, ये झुलसा रोग से भी बता, बचाता है और इसके अलावा मूसा या चूहा नियंत्रक भी काम करता है। और इसमें चारों तरफ होने से एक बायोडाइवर्सिटी बनती है, जिससे हमारे उसमें जो धुंध या पाला पड़ता है उसका भी फर्क नहीं पड़ता है। ये इतना ज़्यादा ताकतवर और इतना अच्छा पौधा है कि अगर आपने इस पौधे का उपयोग किए, हमारे यहाँ ये चारों तरफ देखिए, हमने चारों तरफ मेड़ों में इसको लगाए हैं। आप एक पौधा इसके बीच में आप कुछ लगा सकते हैं, फिर एक पौधा फिर बीच में कुछ लगा सकते हैं। ग्लिसीडिया इतना शानदार पौधा है जो आपकी ज़मीन में नाइट्रोजन की कमी दूर कर देंगे। आपको बस क्या करना है कि फसल के पहले इसकी कटाई करना है और कटाई करके इसको इसमें बिछा देना है। इसके अलावा ये जानवरों के खाने के लिए बहुत अच्छा है, चूल्हे वूल्हे के लिए भी बहुत अच्छे काम आता है। मतलब इसके इतने असंख्य फायदे हैं जिसको हम ग्लिसीडिया, गिरिपुष्प या उदीमार, उंदीमार कहते हैं। पौधा अपने आप में शानदार है। आप इसको ऐसे काट काट के भी आप अगर बरसात के समय मेड़ में लगा देंगे तो बहुत अच्छे से उग जाएगा। इसको आप लगभग 8 फीट की दूरी में लगा सकते हैं, 8 से 10 फीट की दूरी में, और इतना शानदार ये फैल जाता है और इसको आराम से आप काट के अपनी ज़मीन में डाल सकते हैं। तो जी हाँ, हमारी जो मेड़ें होती हैं, हमारे खेत के चारों तरफ जो, जो मेड़ें होती हैं, आपको अगर बहुत बड़े पेड़ पौधे नहीं चाहिए, आपको ज़मीन में तकलीफ नहीं चाहिए, तो ये पौधा उगने के बाद आपकी ज़मीन को भी ख़राब नहीं करता है। उसके अलावा आपको हर फसल में अगर आपकी 4 एकड़ की ज़मीन है और 4 एकड़ के मेड़े में अगर आपने इसको लगा दिए तो लगभग कटिंग के बाद इसको आपको ज़मीन में बिछाना है। इतनी मात्रा में नाइट्रोजन की कमी नहीं होगी। एक तरीके से ये नेचुरल यूरिया है जो आपकी ज़मीन में पोषण का काम करेगी। हरी खाद का बड़े पापा है ये, और ये इतना शानदार है कि इसके मैं अगर आपको फ़ायदे गिनाते रह जाऊँगा तो आप मान नहीं पाएंगे कि इतना गिन नहीं पाएंगे। इस, इसके चारों तरफ रहने से एक ऐसा झाड़ी नुमा बनाता है कि दूसरे खेत से उड़ के हमारे उसमें बीज भी नहीं आते। तो ये झुलसा रोग से बचाता है, ये कीट नियंत्रक है, ये दीमक नियंत्रक है, हर तरीके से इसमें ऐसे ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं। और सबसे ज़्यादा इसकी पत्तियों में नाइट्रोजन पाई जाती है। तो दुनिया का सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन वाले पौधे में से एक पौधा ये ग्लीरीसीडीआ अमृत है। किसी भी जलवायु में इसको आप लगा सकते हो अपने मेड़ों में, हर तरीके से इतना शक्तिशाली कि कहीं भी उग जाएगा। छः से सात महीने में ही ये तीन से चार मीटर की ऊंचाई ले लेता है। एक पेड़ से कम से कम पंद्रह से बीस किलो आपको हरी खाद मिलती है। आपको ज़मीन में हरी खाद देने, हरी खाद हम ढेंचा ही सब लगाते हैं, उसके बाद उसमें पानी देते हैं, उसके बाद रोटावेटर करके मिलाते ही देने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अपने मेड़ों में लगा ली, क्योंकि मेड़ों के लिए राजा है, मेड़ों के लिए इस पौधे को बहुत उच्चतम माना जाता है। और एक हमारा पौधा है मुनगा या सहजन, ये दोनों पौधे बहुत अच्छे हैं, इसको आप एक के बाद एक लगा सकते हैं। वो हमारे गौ माता के खाने के भी काम आते हैं और उसके अलावा बहुत फ़ायदेमंद है। तो देखिए अब इसको हम क्या करते हैं, जैसे हमारा पौधा इतना बड़ा हो गया, हमने ये बका लिए और बका से इसको ये काटे और अपनी ज़मीन पे ऐसे करके हमने बिछा दिए। फिर से इसको हमने इसको ऐसे काटे, ये देखिए बहुत आसानी से ये कट के हमने इसको ऐसे अपनी ज़मीन पे बिछा दिए। ऐसे करके अपनी ज़मीन में बिछा सकते हैं हम इसको, अगर हमारे चारों तरफ पेड़ों में लगा है, और इसको रोटावेटर के द्वारा हम अपनी ज़मीन में मिला सकते हैं। इसके अलावा हम जो गोबर खाद बनाते हैं, जिसको हम घन जीवामृत या अमृत खाद मिलाते हैं, उसमें अगर आप इसने इसमें इसमें आपने इसको मिला के डाल दिया, इतनी ज़्यादा मात्रा में इसमें नाइट्रोजन और आयुर्वेद तरीके से इतने पोषण तत्व भर जाएंगे कि आपकी गोबर खाद अपने आप में अमृत है, लेकिन इसकी पत्तियां मिलाने के बाद वो खाद अपने आप में और ज़्यादा अमृत हो जाएगी। अद्भुत चमत्कारिक औषधीय गुण से भरपूर हमारे मेड़ों के लिए, जो जितनी भी हमारे खेतों में मेड़ होती है उसके लिए राजा है। बहुत ज़्यादा हाइट नहीं जाती है, चौड़ी भी इस हिसाब से होती है तो आपकी ज़मीन को भी ख़राब नहीं करती है और आपकी ज़मीन के लिए वरदान है, खेती के लिए वरदान है। इतने तरीके के रोगों से बचाती है। इसमें क्यूमरिन नाम का जो औषधि तत्व होता है तो वो कीट नियंत्रण भी करता है। मतलब औषधीय गुण से भरी और मेड़ों का राजा कहा जाता है इसको। ये पौधा हमारे मेड़ों के लिए राजा है, जिसको बड़े पौधे नहीं लगाना है, जिसको बड़ी हाइट नहीं करना है, जिसको अपने खेत में, लेकिन नॉर्मल से नॉर्मल किसान को भी इसको लगाना चाहिए। इसमें अद्भुत चमत्कारिक गुण है। और ग्लीरीसीडीआ गिरीपुष्प या उंदी मार अपने आप में अद्भुत दलनीय ऐसा पौधा है जो नाइट्रोजन का भंडार है, जिसमें ढेंचा, सनई और जितनी भी हमारी हरी खाद होती है उसका भी राजा है, हमारी ज़मीन को भी ख़राब नहीं करता है। मेड़ों में लगा के आप इसको ऐसे आराम से काट के अपनी ज़मीन में बिछवा के रोटावेटर से आप मिला सकते हैं, आप अपने गोबर खाद में दे सकते हैं। और जो हमारा ऊपर आई बटन में आपको दिखेगा कि हम लोग जो प्राकृतिक रसायन बनाते हैं, उसमें अगर आप ये ढेंचा का पत्तियों का रस, रसायन बनाएंगे एक तीन दस रेसों से, जिसको हम प्राकृतिक रसायन या बायो कैटलिस्ट कहते हैं, तो वो इतनी अच्छी मात्रा में उसमें नाइट्रोजन, कीट नियंत्रक और पोषण दोनों का काम करेगा। तो इसकी पत्तियों को लेके एक तीन दस के रेसों से आप मात्र तीस रुपए के खर्चे में पचास एकड़ का टॉनिक और पेस्टिसाइड या कीट नियंत्रक बना सकते हैं। किसान भाइयों, मेरे दोस्तों और प्राकृतिक खेती करने वालों, जितने भी हमारे भाई लोग हैं वो अपने आप में एक इतना पुण्य का काम कर रहे हैं कि आने वाला समय यही है। तो आप समझिए कि ये जो ग्लीरीसीडीया है ये अपने आप में चमत्कारिक है, इसको अपनी मेड़ों में लगाइए और किसान इतना उन्नत हो जाएगा कि मैं आपको शब्दों में बयान नहीं कर सकता हूँ। अद्भुत है, चमत्कारिक। अपनी मेड़ में ये वाले पौधे और साथ साथ में बीच बीच में आप सहजन या मुनगा के पौधे भी साथ में लगाइए। बहुत कम पानी में बहुत अच्छी तरीके से हो जाते हैं। एक पौधे से पंद्रह से बीस किलो खाद देती हैं और अगर आपके चारों तरफ मेड़ों में ये लगे हुए हैं तो आपके तीन से चार एकड़ ज़मीन को आराम से इसमें नेचुरल ग्रीन खाद आपको मिल जाएगी। और फिर कटने के बाद ये और लंबाई और चौड़े होके बढ़ेंगे और चौड़े होने के भरने के बाद फिर से आपको अगली फसल तक ये फिर से ही पूरे तैयार मिलेंगे। देखिए इसकी नीचे की जड़, हमने इसका इतना उपयोग कर चुके हैं कि इसकी नीचे की जड़ देखिए कितनी मोटी हो चुकी है और इसको इत-, इतनी बार हमने कटिंग कर चुके हैं और अगली बार देखिए हमने यहाँ तक काटे थे, अब ये नए फन से फूटती है। मतलब ये चौड़ा होते जाता है, फैलते जाता है, अद्भुत चमत्कारिक है। हमारे यहाँ देखिए चारों तरफ मेड़ों में हमने इसको लगा के रखे और हर बरसात में हम इसका फायदा, इसकी गुणवत्ता देख के इसकी कटिंग कर करके हम और ज़्यादा इसको लगाते जा रहे हैं। तो अपने आप में चमत्कारिक है। तो एक तरीके से इसमें पत्ती में 1.75% नाइट्रोजन, मतलब एक तरीके से इस आसान शब्दों में यूरिया रहता है, 1.75% नाइट्रोजन होता है जो किसी भी पौधे में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला है। और अगर एक तीन दस रेशो से हम इसका बायो कैटलिस्ट बनाएं या प्राकृतिक रसायन बनाएं तो मात्र तीस रुपये में पचास एकड़ का ये बन जाएगा। बायो यूरिया या इसमें जो नैनो यूरिया चल रही है वो काम करेगी। तो इतना शानदार नैनो यूरिया बनाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ जो अपने आप में चमत्कार है, शानदार है। ये देखिए, ये पूरे ग्लीरीसीडीया के पेड़ कटे हुए रखे हैं और इसको हम बहुत आसानी से, ये देखिए इतने बड़े-बड़े पेड़ हैं, ये ऐसे अपनी ज़मीन में हम डाल सकते हैं। छोटे-छोटे टुकड़े करके अपन इसको इसमें डाल सकते हैं, कटर मशीन से करके अपनी ज़मीन में वहीं के वहीं बिछा सकते हैं। इतना शानदार है ये। और ये देखिए कटने के बाद ये कितना बड़ा पेड़ जैसा ये पौधा कितना चौड़ा हो चुका है। और अगली बार अब इसके और नीचे से फूटे फूटेंगे। ये हमने पूरा देखिए ऐसे कटवा के रखा।
इसको हम गोबर खाद में डालते हैं तो हमारी खाद और शक्तिशाली हो जाती है। गोबर खाद अपने आप में अमृत है। और उसके अलावा इसका उपयोग हम यहाँ पे ज़मीनों में भी बिछा देते हैं चारों तरफ, और इतना ज़्यादा मात्रा में ये ग्रीन मैन्योर है या ग्रीन खाद है जिसको मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, अपने आप में चमत्कारिक है। सीएनजी बनाने में भी इसका उपयोग किया जा सकता है। तो अद्भुत है, चमत्कारिक है, औषधीय गुण से भरपूर है और खेती के लिए वरदान है। मेड़ों का राजा बोलता हूँ मैं इसको। ये पेड़ हमारी जितनी भी मेड़े हैं, ये जैसी बनी होती खेत के चारों तरफ, उसका ये राजा है। धरती हमारी माता है और हम इसके पुत्र पुत्री हैं, और प्रकृति खेती इसके बीच में एक अनोखा पवित्र बंधन है जिसको हम राम सेतु कहते हैं। तो आइए इस पवित्र बंधन को हम एक दूसरे से जोड़े, प्रकृति खेती करें और हमारी खुद की माता, हमारी धरती माता जो अन्नपूर्णा माता और हमारी गौ माता, तीनों को वो शक्ति दें, वो वो खुशखबरी दें कि जिससे हमारी धरती माता सुजलाम और सुफलाम हो सके। जय हिंद।